Hi everyone, पिछले वाले वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया डिफरेंशिएशन ऑफ कॉम्प्लेक्स फंक्शन, ठीक है। और आज के वीडियो लेक्चर में उसी डिफरेंशिएशन ऑफ कॉम्प्लेक्स फंक्शन का बेस पकड़कर हम बात करेंगे c-r equation के बारे में, ठीक है, यानी कि cauchy-riemann equation के बारे में, ठीक है। सो मान लीजिए एफ ऑफ जेड कोई डिफरेंशिएबल फंक्शन है at z is equal to x plus iota y, ठीक है। अब एफ ऑफ जेड जो है वो डिफरेंशिएबल है, इसका मतलब क्या है कि एफ डैश जेड यानी कि differentiation of f at point z is equal to limit delta z tends to 0 f of z plus delta z minus f of z divide by delta z। ये जो लिमिट है ये क्या होती है, एग्जिस्ट करती है, ठीक है। अब फिर से वही बात, क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स प्लेन के अंदर चल रहा है तो यहाँ पे जो लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए वो सारे पॉसिबल जितने भी पाथ हैं उन सब में जो लिमिट का वैल्यू है वो सेम होना चाहिए। रियल के केस में सिर्फ दो ही लिमिट होते हैं, L one and L two, तो हम कहते हैं जब L one is equal to L two है तो लिमिट एग्जिस्ट करता है, लेकिन ये कॉम्प्लेक्स का केस चल रहा है, ठीक है। सो अगर ये लिमिट एग्जिस्ट करे तो हम कहते हैं कि ये जो फंक्शन है वो उस पॉइंट पर क्या है, डिफरेंशिएबल है, ठीक है। अब देखिए मैं ऐसा कोई फंक्शन लेके चल रही हूँ जो क्या है, डिफरेंशिएबल है एट z, ठीक है। तो, तो हमें पता है f किसके बराबर होता है, f is equal to u plus iota v, जहाँ पे u क्या है, एक्स वाई का फंक्शन है और आइटा भी, सॉरी v भी क्या है, एक्स वाई का फंक्शन है। सो, मैं इस बार f को डिफरेंशिएबल लेके चल रही हूँ एट पॉइंट z, ठीक है। तो क्योंकि इसकी लिमिट एग्जिस्ट करती है तो चाहे आप अलोंग रियल एक्सिस अप्रोच करो या फिर अलोंग इमेजिनरी एक्सिस अप्रोच करो, तो दोनों के केस में लिमिट सेम आनी चाहिए, ठीक है। तो मैं पहले, पहला केस लेके चलती हूँ जहाँ पे हमारी लिमिट कैसी है, जहाँ पे मैं लिमिट ले रही हूँ where h tends to zero, मतलब अलोंग रियल एक्सिस, ठीक है। तो यहाँ पे h जो है एक रियल नंबर है जो कि जीरो को टेंड कर रहा है, और हम कहाँ से कौन सा कॉन्सेप्ट पकड़ के चल रहे हैं, अलोंग रियल एक्सिस। तो उस केस में लिमिट का फॉर्म किस तरह से आएगा, ये जो फॉर्म है वो किस तरह से आएगा। So it is f of z plus h, ठीक है। इस केस में डेल्टा z किसके बराबर है, केवल h के बराबर है, क्योंकि आइटा इमेजिनरी पार्ट जो है इसमें है ही नहीं, क्योंकि हम अलोंग एक्स एक्सिस इसको अप्रोच कर रहे हैं। तो इस फॉर्मूला को यहाँ पे लगाती हूँ। So f of z plus delta z की जगह क्या आएगा, f of z plus h minus f of z divide by h, ये चीज़ आएगी। अब मैं इसको थोड़ा खोल के लिखती हूँ, ठीक है। So f of z plus h, f क्या है, f is function of u plus iota v, okay, f is, f is equal to u plus iota v, where u and v are function of x and y. तो h किसमें ऐड होगा, h जो है रियल पार्ट में ऐड होगा, इमेजिनरी में नहीं होगा क्योंकि रियल पार्ट है, ठीक है। So which is equal to, तो इसको मैं किस तरह से लिख सकती हूँ, f of z plus h किसके बराबर आएगा, f of z plus h यानी कि f of x plus h plus iota y, ये है ये, ठीक है। यानी क्या कि x की जगह क्या आएगा, x plus h, यहाँ पे x की जगह क्या आएगा, x plus h, यानी कि x में जो है h ऐड हो जाएगा और y वैसा का वैसा ही रहेगा। So f of z plus h is what, u of x plus h comma y plus iota v of x plus h comma y, क्योंकि हम अलोंग, अ, रियल एक्सिस अप्रोच कर रहे हैं तो उस केस में जो हमारा इमेजिनरी पार्ट है उसमें कोई भी चीज़ ऐड नहीं होगी, तो y वैसा का वैसा है। Minus, minus what, f of z क्या है, f of z जो है हमारा, यानी कि u of x y plus iota v of x y, ठीक है, डिवाइड बाय, डिवाइड बाय क्या है, h है। अब मैं एक काम करती हूँ, रियल पार्ट को एक साइड और इमेजिनरी को एक साइड लिखती हूँ, तो ये किसके बराबर आएगा, ये दोनों साथ में आ जाएँगे। So u of x plus h comma y minus, बीच में माइनस है, u of x y, iota मैंने कॉमन ले लिया, so v of x plus h comma y minus v of x y divide by h, ठीक है। हमारा जो है इस साइड क्या है, f of z plus h minus f of z divide by h. अगर मैं दोनों तरफ लिमिट h tends to zero लूँ तो, तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, देखिए ये जो लिमिट है ये एग्जिस्ट करती है, ये है, ये एग्जिस्ट करती है। क्यों एग्जिस्ट करती है, क्योंकि हम लेके चले हैं कि जो ये एफ ऑफ जेड है ये डिफरेंशिएबल है उस पॉइंट जेड पर, ठीक है। यानी कि वो जितने भी पाथ हैं उन सब की लिमिट क्या है, सेम है। जितने भी, अ, पाथ से आप इस पॉइंट को अप्रोच करोगे उन सब की ये वाली लिमिट क्या आने वाली है, सेम आने वाली है, ठीक है, एग्जिस्ट करने वाली है और सेम आने वाली है। तो ऑब्वियसली ये वाला पार्ट एग्जिस्ट करता है और ये किसके बराबर है, इस पूरे के बराबर है। इसका मतलब ये है कि ये एग्जिस्ट कर रहा है मतलब ये वाली चीज़ एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। सो अब हम जो है यहाँ पे limit h tends to zero इन दोनों को क्या करेंगे, सेपरेट करेंगे। सो ओके, हमने इन दोनों को सेपरेट कर दिया है, ठीक है। तो पहला पार्ट क्या है, limit h tends to zero u of x plus h comma y minus u of x y divide by h. और ये क्या चीज़ है, this is differentiation of u with respect to x, ठीक है, कीपिंग y कांस्टेंट, क्योंकि u जो है xy का फंक्शन है तो उसमें से हमने y को कांस्टेंट रखा है और x के रिस्पेक्ट में u का डिफरेंशिएशन किया है, मतलब ये पार्शियल डिफरेंशिएशन है। सो इसको लिखा जा सकता है इस पूरे को by definition curly u by curly x। Similarly यहाँ पे आइटा है और ये क्या चीज़ है, differentiation of v with respect to x, लेकिन ये पार्शियल डिफरेंशिएशन है तो curly v by curly x, ठीक है। और ये जो भी लिमिट है इस लिमिट के बराबर ये चीज़ आई है, ठीक है। सो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे हमने एक्चुअली इस f को, ये जो हमारा f था इसको डिफ्रेंशिएट किया है विथ रिस्पेक्ट टू x, ठीक है। So this is what, this is curly f by curly x, क्योंकि हमने यहाँ पे y को कांस्टेंट मान के चले हैं, ठीक है। So this is nothing but curly f by curly x, क्योंकि अगर आप इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा, curly u by curly x plus iota curly v by curly x, ठीक है, कीपिंग y कांस्टेंट। सो ये चीज़ है हमारा इक्वेशन नंबर वन। अब हम क्या करेंगे, अलोंग इमेजिनरी एक्सिस इसको अप्रोच करेंगे। सो, इस बार हम जो है अलोंग इमेजिनरी एक्सिस से अप्रोच कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली एक इमेजिनरी नंबर होगा वो h, वहाँ पे h रियल था और यहाँ पे h क्या है, एक इमेजिनरी नंबर है। तो मान लीजिए h is equal to iota k and it approaches to zero along imaginary axis, ठीक है। तो फिर से मैं लिमिट निकालती हूँ, कौन सी, बाय डेफिनेशन वाली, f of z plus delta z, ठीक है। तो इस केस में हमारा डेल्टा z क्या है, delta z is iota k। So by definition जो हम डिफरेंशिएशन की डेफिनेशन लगा रहे हैं, so f of z plus iota k minus f of z divide by delta z is what, iota k, ठीक है। फिर से वही बात, तो यहाँ पे हो क्या रहा है, f जो है u और u और v का फंक्शन है और u और v x y के फंक्शन है, तो आइटा के इमेजिनरी है तो ये y में ऐड होगा, तो f of z plus iota k किसके बराबर आएगा, u ऑफ, इस बार x कांस्टेंट रहेगा मतलब सेम रहेगा, और y में आइटा के ऐड हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि आइटा के क्या है, आ, एक मिनट, अब क्योंकि जब हम u ऑफ एक्स वाई लिखते हैं तो यहाँ पे हम आइटा मेंशन नहीं करते, तो हम यहाँ पे भी आइटा मेंशन नहीं करेंगे, सो y प्लस के, ठीक है, प्लस क्या आएगा, iota v of x y plus k, ठीक है। ये हमारा f of z plus iota k हो गया, फिर minus f of z is what, u of x y plus iota v of x y, और डिवाइड में इस बार क्या है, आइटा के है, पिछली बार क्या था, एच था, ठीक है। अब फिर से वही बात करेंगे, इमेजिनरी पार्ट को एक साइड और रियल पार्ट को एक साइड करते हैं। सो हमने रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट को सेपरेट कर दिया है, ठीक है। So u of x y plus k और you x Y मैंने एक साथ ले लिया, ये माइनस यहाँ पे है, उसी तरह वी के साथ किया और डिवाइड में इस बार आइटा के क्या कर दिया, सेपरेट कर दिया। सो यहाँ से एक चीज़ क्लियर है कि आइटा आइटा क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। So this is equal to what, अब देखिए आइटा हम मेनली डिनोमिनेटर में र-, नहीं रखते तो ऊपर नीचे आइटा से मल्टीप्लाई कर देंगे। So it is iota iota, so ये आइटा ये आइटा माइनस हो जाएगा और माइनस आइटा बन जाएगा। सो, एक बार मैं लिमिट लेती हूँ दोनों तरफ, मैंने इसको जो है सिंप्लीफाई कर दिया, अब लिमिट लगाती हूँ। सो लिमिट, अब यहाँ पे क्या है, आइटा की बात नहीं करेंगे, के टेंड्स टू जीरो तो automatically I k also tends to zero. So limit k tends to zero, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा, limit k tends to zero, यहाँ पे भी limit k tends to zero. फिर से वही बात, क्योंकि f जो है z पर डिफरेंशिएबल है तो ये जो लिमिट है ये क्या है, ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है। क्यों करता है, क्योंकि f is differentiable at point z। तो जब आप इस एक्सिस के अलोंग इसको अप्रोच करोगे तो भी लिमिट एग्जिस्ट करेगा और सेम वही आएगा जो differentiation of f at point z आता है वो, ठीक है। तो ये चीज़ एग्जिस्ट कर रही है, मतलब ये चीज़ एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। तो इसका एग्जिस्टेंस हमारे पास आ चुका है। So this is what, again by definition, ये किस चीज़ की डेफिनेशन है, curly u by curly x plus this is what curly, sorry curly u by curly y curly v by curly y, ठीक है। और ये क्या है, partial differentiation of u with respect to y, v with respect to y. कहने का मतलब ये है ये किसके बराबर है, ये curly f by curly y के बराबर है, क्योंकि f is equal to what, u plus iota v। So curly f by curly y is equal to what, curly u by curly y plus iota curly v by curly y, है ना। लेकिन ये चीज़ और ये चीज़ मैच नहीं करती, इसका मतलब ये है कि ये जो है curly f by curly y के बराबर नहीं है, यहाँ पे कुछ तो मिसिंग है। और वो क्या चीज़ मिसिंग है, सो यहाँ पे मिसिंग क्या है, यहाँ पे मिसिंग है माइनस आइटा, ठीक है, क्योंकि अगर आप इसको माइनस आइटा से मल्टीप्लाई करके देखोगे तो यहाँ पे माइनस आइटा आ जाएगा और minus iota into minus iota is one, यानी कि ये चीज़, ठीक है। तो ये पार्ट किसके बराबर आ गया, minus iota curly f by curly y. लेकिन जो हमने पहले वाला लिमिट लिया, ये जो लिमिट है ये किसके बराबर है, this is limit h tends to zero f of z plus h minus f of z divide by h, ठीक है। तो इसका लिमिट किसके बराबर आएगा, f of f dash of z के बराबर आएगा, ठीक है, क्योंकि एफ डिफरेंशिएबल है तो इसका और इसका आंसर सेम आएगा, मतलब f dash of z is nothing but limit of this function f of z plus h minus f of z divide by h. उसी तरह से बाय डेफिनेशन ये किसके बराबर है, ये जो लिमिट है ये एफ डैश ऑफ जेड के बराबर है, ठीक है। यानी कि ये जो चीज़ है ये भी एफ डैश जेड है। इसको मैं इक्वेशन नंबर दो देती हूँ। तो आप यहाँ से देख रहे हो इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर दो में इसका लेफ्ट हैंड साइड सेम है, यानी कि इसका राइट हैंड साइड भी क्या होगा, सेम होगा। तो कहने का ये मतलब है कि curly u by curly x plus iota curly v by curly x is equal to minus iota curly u by curly y plus curly v by curly y, ठीक है। सो ये दोनों टर्म कैसी हैं, ये बराबर हैं। तो इसमें जो है मैं इमेजिनरी पार्ट को इमेजिनरी से और रियल को रियल से कंपेयर करती हूँ। तो क्या आएगा कि curly u by curly x किसके बराबर होगा, curly v by curly y के, और curly v by curly x किसके बराबर होगा, minus iota curly u by curly y के, ठीक है। लेकिन इमेजिनरी पार्ट को हम सिर्फ कंपेयर कर रहे हैं, तो मुझे यहाँ पे आइटा नहीं लिखना चाहिए क्योंकि हम सिर्फ इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर कर रहे हैं, ठीक है। So curly v by curly x is equal to minus curly u by curly y, ठीक है। इसी चीज़ को curly u by curly y is equal to minus curly v by curly x भी कहते हैं, ठीक है। तो इसको शॉर्ट फॉर्म में इस तरह से भी लिख सकते हैं कि यू और उसके सबस्क्रिप्ट में x is equal to v y, और इसको लिखा जा सकता है, अगर मैं साइन को चेंज करूं तो u y is equal to minus v x, ठीक है। और हमें पता है कि ये वाली चीज़ किसके बराबर थी, minus iota curly f by curly y, और यहाँ पे curly f by curly x. तो यहाँ से आप ये भी कह सकते हो कि curly f by curly x is equal to minus iota curly f by curly y, या फिर f x is equal to minus iota f y, ठीक है। सो ये जो चार, चार टर्म्स आई हैं और दो इक्वेशन आए हैं, इन्हीं को क्या कहते हैं, c-r equation, ठीक है। तो अगर आप इस चीज़ को ध्यान से समझो तो ये है क्या, ये ये कह रहा है कि अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो इन सारी चीज़ों को लगा के हम ये कह सकते हैं कि curly u by curly x is equal to curly v by curly y and this term, यानी कि c-r equation. सो अगर कोई एफ डिफरेंशिएबल है तो वो c-r equation को सेटिस्फाई करेगा। c-r equation को सेटिस्फाई करेगा मतलब ये वाली चीज़ें ट्रू होंगी, ठीक है। सो यहाँ से एक चीज़ का पता चलता है क्या, कि अगर एफ ऑफ z differentiable है तो इसका मतलब डेफिनेटली क्या होगा, c-r equation satisfy होंगे, c-r equation satisfy होंगे, ठीक है। और c-r equation है क्या, बहुत सिंपल सी बात है। आप जो है उस डिफरेंशिएबल फंक्शन को एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अलोंग अप्रोच करा रहे हो, उन लिमिट्स को बराबर रख रहे हो और वहीं से कुछ कंडीशन आती है, उसी को c-r equation कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि हमने इस थ्योरम में क्या किया, हमने सिर्फ दो चीज़ें ली। ऑब्वियसली अगर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो यहाँ से जो लिमिट आएगी और यहाँ से जो लिमिट आएगी L1 और L2 क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। लेकिन मान लीजिए कि ऐसा कोई फंक्शन है जहाँ पे ये L1 और L2 तो बराबर आ रहे हैं, लेकिन जब हम यहाँ से अप्रोच करते हैं L3, ये L3 के बराबर नहीं आता, ठीक है। यानी क्या कि अगर यहाँ से और यहाँ से अप्रोच करने के बाद जो लिमिट है वो बराबर आती है, कहने का मतलब ये है कि अगर c-r equation satisfy होती हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि एफ ऑफ जेड जो है डिफरेंशिएबल है, वो फंक्शन जेड पर डिफरेंशिएबल है, ठीक है। क्योंकि आप खुद सोच के देखिए कि c-r equation आई कैसी है। c-r equation को जो है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से अप्रोच करके जो लिमिट थी उनको बराबर रखने पर आई है, लेकिन ऐसा पूरा पॉसिबल है कि लिमिट बराबर हो इन दोनों से, लेकिन एक ऐसा दूसरा पाथ हो सकता है जैसे कि L3 जहां से उसकी लिमिट बराबर नहीं आती, ठीक है। तो हम इसे कहते हैं कि ये सफिशिएंट कंडीशन है। जो हमने ये चीज़ पढ़ी है ये क्या है, सफिशिएंट कंडीशन है किस चीज़ के लिए, differentiability के लिए, फॉर differentiability एट z, ठीक है। यानी कि अगर z पर कोई फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा तो वो c-r equation को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। लेकिन इसका रिवर्स ट्रू नहीं है, यानी क्या कि अगर कोई c-r equation को सेटिस्फाई करता है तो वो ज़रूरी नहीं है डिफरेंशिएबल हो। क्यों? क्योंकि मैंने अभी इसका एक्सप्लेनेशन दे दिया है। तो अब सवाल ये है कि ये हमें मदद किस तरह से करता है, ठीक है। सो देखिए जो c-r equation है वो हमें differentiation of a function at that point की एग्जिस्टेंस नहीं बताता, ठीक है। मतलब क्या कि अगर कोई प्रॉब्लम, कोई फंक्शन c-r equation को सेटिस्फाई करे तो हम ये नहीं कह सकते कि वो डिफरेंशिएबल है या नहीं है, लेकिन हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि अगर कोई फंक्शन c-r equation को सेटिस्फाई नहीं करता है तो वो डेफिनेटली डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है। यानी कि जो c-r equation है वो हमें नॉन एग्जिस्टेंस ऑफ differentiability बताता है, ठीक है, क्यों? देखिए अगर मैं इसको पी स्टेटमेंट मान के चलूँ, पी इम्प्लाइज क्यू, यानी कि differentiation implies C R equation, satisfying C R equation, और इसका अपोजिट क्या होगा, negation Q implies negation P, यानी कि अगर c-r equation सेटिस्फाई नहीं करता है तो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं होगा। ठीक है, सो c-r equation हमें मदद करता है कि कोई फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल नहीं है। ऑब्वियसली अगर एल वन और एल टू बराबर नहीं आते हैं तो इसका मतलब वो फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, क्योंकि लिमिट सेम नहीं आ रही है। ठीक है, अब एक एग्जांपल देख के देखते हैं। सो, एक फंक्शन है f of z x cube minus y cube divide by x square plus y square, ये हमारा यू है। ठीक है, एक्स क्यूब इस बार क्या है, plus y cube divide by x square plus y square, ये हमारा वी है। ठीक है, इसकी जो differentiability है और c-r equation है हम वो ज़ीरो पे चेक करेंगे। ठीक है, सो ज़ीरो पर फंक्शन का वैल्यू ज़ीरो है। ज़ीरो पर देखते हैं कि इन सारे पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन का वैल्यू क्या आता है। ठीक है, अगर मैं अब इसको जो है curly u by curly x निकालने जाऊँ, ठीक है, इसका तो बहुत लंबा पड़ेगा। सो अगर डेफिनेशन के हिसाब से चलेंगे तो इजी पड़ेगा। So by definition curly u by curly x किसके बराबर है, curly curly u by curly x is what, limit h tends to zero u of x plus h y as it is, ठीक है, minus u of x y divide by h. लेकिन यहाँ पे x और y क्या है, ज़ीरो ज़ीरो है, तो हम ज़ीरो ज़ीरो पर बात कर रहे हैं। So which is equal to limit h tends to zero u of h comma zero minus u of zero comma zero divide by h. ठीक है, अब देखो u of zero zero क्या है, क्योंकि यहाँ पे x is equal to y is equal to zero पर फंक्शन का वैल्यू ज़ीरो है, इसका मतलब ये पार्ट भी ज़ीरो और ये पार्ट भी ज़ीरो। ठीक है, so this is zero. U of h comma zero यानी क्या कि जहाँ पे x है वहाँ पे h रखूँ, बाकी जगह zero. So this is h cube divide by x square यानी एच स्क्वायर, और इस पूरे के नीचे क्या है, h है, limit h tends to zero which is equal to, ये नीचे आ जाएगा, so this is h cube by h cube limit h tends to zero which is equal to one. इसको नंबर वन देते हैं। ठीक है, उसी तरह से आप जो है वी एक्स भी निकाल सकते हो। सो व्हाट इज, चलो पहले curly u by curly y निकाल देते हैं, curly u by curly y. So curly u by curly y is equal to what, इस बार जो है हम y में क्या करेंगे, इंक्रीमेंट uh, करेंगे या फिर h tends to zero करेंगे। So limit h tends to zero और x क्या रहेगा, x में कोई चेंज नहीं आएगा।
So u of x comma y plus h minus u of x y divide by h, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में मतलब आप लोग पढ़ चुके होंगे, ठीक है। अभी तक हमने वो चीज़ की नहीं है, फ्यूचर में करेंगे। So which is equal to limit h tends to zero, ठीक है। सो एक्स और वाई की जगह क्या रख दिया, जीरो रख दिया, क्योंकि मुझे जीरो जीरो पर निकालना है, ये जीरो जीरो पे निकालना है। So which is equal to, अब क्योंकि यहाँ पे माइनस था तो यहाँ पे माइनस का फर्क आ गया, okay. So h square upon h is minus h cube upon h cube, limit h tends to zero which is equal to minus one, ठीक है। उसी तरह से आप जो है अब we x और वी वाई भी निकाल सकते हो। सो we x किसके बराबर आएगा, आप अंदाज़ा लगा सकते हो। जैसे पहले इसका आंसर आया था, इसका कोई रोल नहीं था, ठीक है। So it is h cube upon h square divide में एच, तो h cube upon h cube इसका आंसर वन आएगा, आप करके देख सकते हो, ठीक है। वी वाई ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। वी वाई ज़ीरो ज़ीरो में क्या हो जाएगा, ये एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर का कॉन्सेप्ट नहीं आएगा, it is y cube upon y square, ठीक है, यानी कि h cube upon h square divide में एच, यानी कि h cube upon h cube. तो यहाँ पे जो है माइनस का कोई फर्क नहीं आया, इस माइनस की वजह से यहाँ पे माइनस वन आ गया, ठीक है। सो दिस इज अगेन वन, ठीक है। c-r equation क्या कहती है कि u x is equal to v y और u y is equal to minus v x, ठीक है। सो you x और वी वाई, तो you x कितना है, वन है, और वी वाई कितना है, भी वन है। यू वाई कितना है, किधर गया, माइनस वन, और minus v x, v x कितना है, वन, तो उसका माइनस ये भी क्या है, बराबर, यानी कि ये c-r equation को सेटिस्फाई करते हैं। सो अब ये चेक करते हैं कि क्या ये ओरिजिन पे डिफरेंशिएबल है या नहीं है, ठीक है। तो मैं पूरा सॉल्व नहीं करूंगी, लेकिन आपको बता देती हूँ। देखिए यू किसके बराबर है, हमने इस चीज़ को ऑलरेडी अभी सॉल्व किया है, बस वैसे ही सॉल्यूशन है। So x cube minus y cube divide by x square plus y square, ठीक है। आप इस चीज़ का लिमिट अगर अलोंग एक्स एक्सिस लेते हैं, ठीक है, अलोंग एक्स एक्सिस लेते हैं, तो उस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, मतलब delta z is equal to मान लीजिए h प्लस आइटा के है, ठीक है। सो अगर आप अलोंग एक्स एक्सिस अप्रोच कर रहे हो तो उस केस में ये वाला पार्ट जीरो हो जाएगा, तो आपका delta z is equal to what, h हो जाएगा, ठीक है। सो आप क्या करोगे कि x में h को जोड़ोगे, ठीक है। So this is what, x plus h cube minus y cube divide by x plus h का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, लेकिन आप एक्स वाई ज़ीरो ज़ीरो पे चेक कर रहे हो, ठीक है। सो एक्स और वाई की जगह क्या रखूँ मैं, ज़ीरो ज़ीरो रखूँगी। So which is equal to, this is what, H cube divide by h square, ठीक है। सो ये वाली चीज़ ये आ गई है, लेकिन हमारी डेफिनेशन क्या कहती है, हमारी definition is f of z plus delta z minus f of z divide by h, ठीक है। तो ये जो चीज़ निकाली है मैंने, ये क्या है, ये सिर्फ f of z plus delta z है, ठीक है। इसमें मुझे क्या माइनस करना है, एफ ऑफ जेड माइनस करना है, यानी कि एफ ऑफ जीरो जीरो, और f of zero zero by definition कितना है, जीरो, सो माइनस जीरो, और डिवाइड में क्या लेना है, एच लेना है, ठीक है। So it is again h cube upon h cube, so h cube upon h cube which is equal to one, ठीक है। Limit h tends to zero आप हर जगह लगाते जाइएगा, limit h tends to zero minus zero divide by h, ठीक है, ये हम लिमिट के केस में कर चुके हैं। फिर तो आप देख रहे होंगे कि ये जो है और हमने जो पहला वाला पार्ट सॉल्व किया ये सेम चीज़ है, ठीक है। उसी तरह से अगर आप जो है अलोंग वाई एक्सिस करते हो, अलोंग वाई एक्सिस करते हो तो उस केस में x की जगह ज़ीरो ले लेना और y में क्या कर देना, y प्लस एच कर देना, बाद में y भी ज़ीरो हो जाएगा तो यहाँ पे minus h cube upon h square आ जाएगा। So which will be minus h cube upon h square minus f of z is what, zero divide by h, limit h tends to zero, ठीक है। सो विच इज़ व्हाट, ये हो जाएगा h cube, so minus one. तो यहाँ से इसका लिमिट एल वन वन आ रहा है और एल टू माइनस वन आ रहा है।
सो आपने यहाँ पे देखा कि जो लिमिट वन और लिमिट टू है इस यू की, वो सेम नहीं आ रही है, मतलब ये ज़ीरो ज़ीरो पे डिफरेंशिएबल नहीं है। इसका मतलब क्या कि ऐसे भी फंक्शन हो सकते हैं जो c-r equation को सेटिस्फाई कर रहे हैं लेकिन वो डिफरेंशिएबल ना हो, ठीक है। एक मिस्टेक जो मैंने फ्लो में आके कह दी वो ये कि ये जो चीज़ है ये सफिशिएंट कंडीशन है, ये सफिशिएंट कंडीशन नहीं है, ये नेसेसरी कंडीशन है, ठीक है। नेसेसरी कंडीशन यानी क्या कि अगर P जो है Q को इम्प्लाई करती है, यानी कि अगर f of z differentiable है तो c-r equation satisfy होंगी ही होंगी, ठीक है। यानी क्या कि अगर C R, C R condition satisfy नहीं होती है तो एफ जेड जो है डिफरेंशिएबल नहीं होगा, ठीक है। तो ये इसकी नेसेसरी कंडीशन है, ठीक है। c-r equation को सेटिस्फाई होने के लिए एफ ऑफ जेड डिफरेंशिएबल होना पड़ेगा, ठीक है। तो क्योंकि वीडियो लंबी बन रही है इसलिए इसका स-, दूसरा पार्ट मैं अगले वाले वीडियो लेक्चर में डिस्कस करूंगी, ले-, लेकिन तब तक मैं आपका अटेंशन जो है किसी चीज़ की तरफ ले जाना चाहती हूँ। देखिए एफ ऑफ जेड डिफरेंशिएबल है और ये चीज़ इम्प्लाई करती है कि c-r equation सेटिस्फाई होंगे, ठीक है। और इसका रिवर्स उल्टा नहीं है क्योंकि आप ये चीज़ें समझ चुके हो। यानी क्या कि ये जो चीज़ है ये इसकी सफिशिएंट कंडीशन नहीं है, ठीक है। यानी कि c-r equation सेटिस्फाई हो तो ज़रूरी नहीं है कि एफ जो है डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा। यानी क्या कि तो ये जो है ये नेसेसरी कंडीशन है, ठीक है, लेकिन ये जो है इसकी सफिशिएंट कंडीशन नहीं है। यानी कि सफिशिएंट कंडीशन मतलब क्या कि c-r equation अगर सेटिस्फाई हो जाएंगे तो ये इंफॉर्मेशन सफिशिएंट नहीं है इस चीज़ को बताने के लिए कि f जो है वो डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा उस z पर। यानी क्या इसके साथ या फिर इसके अलावा, वो पता नहीं, हम देखेंगे, लेकिन ऐसी कुछ कंडीशन चाहिए जो हमें डेफिनेटली बताए कि z पर वो फंक्शन डिफरेंशिएबल है। ठीक है, इसलिए हम क्या करेंगे, अपना जो आइडिया है वो हम अभी तक जो differentiability की बात कर रहे हैं वो किसी पॉइंट पर बात कर रहे हैं, एक आइसोलेटेड पॉइंट की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे फंक्शन डिफरेंशिएबल कब होगा, जब उसकी ये सारी लिमिट एग्जिस्ट करेंगे और बराबर होंगे। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, अपना जो आइडिया है वो एक पॉइंट से उठाकर एक नेबरहुड में जाएंगे। ठीक है, यानी कि इस पॉइंट के नेबरहुड में हम differentiability की बात करेंगे। पहले पॉइंट के बात के बारे में बात कर रहे थे, अब नेबरहुड के बारे में बात करेंगे। तो इसके बाद एक नया डेफिनेशन आता है जिसे हम कहते हैं Analytic function. ठीक है, सो Analytic function क्या चीज़ होती है, किसी फंक्शन को हम एनालिटिक कहते हैं उस पॉइंट पर अगर ऐसा कोई नेबरहुड एग्जिस्ट करे उस पॉइंट का जहां के हर पॉइंट पर वो फंक्शन डिफरेंशिएबल हो। ठीक है, तो हम पहले differentiability की बात कर रहे थे सिर्फ पॉइंट पर, अब हम बात करेंगे नेबरहुड पर। ठीक है, सो अगर किसी पॉइंट के नेबरहुड में ऐसा नेबरहुड मिल जाता है, छोटा सा छोटा ट्राई कीजिए क्योंकि बड़ा होगा तो पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ऐसा कोई पॉइंट मिले जहाँ पे फंक्शन डिफरेंशिएबल ना हो। ठीक है, लेकिन ठीक है, मतलब ऐसा अगर नेबरहुड एग्जिस्ट करता है जिसके अंदर के सारे पॉइंट पर और उस पॉइंट पर वो फंक्शन डिफरेंशिएबल हो, तो हम कहते हैं कि उस पॉइंट पर फंक्शन एनालिटिक होता है। इस चीज़ को मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगी अगले वाले वीडियो में, लेकिन तब तक आपके लिए बस एक इनिशिएशन दे रही हूँ मैं, ठीक है, about sufficient condition for analyticity. ठीक है, किसी फंक्शन के लिए एनालिटिक होने के लिए सफिशिएंट कंडीशन क्या है। ठीक है, तो अगर वो एनालिटिक होने के लिए सफिशिएंट कंडीशन है तो वो डिफरेंशिएबल होने के लिए भी सफिशिएंट कंडीशन है। ठीक है, सो हम उस चीज़ को कंटिन्यू करेंगे अगले वाले वीडियो में।